नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्णमूर्ति आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप सबका क्वेरी आया था, सर मैं जो APY Atal pension Yojana जो है उसमें जो भी ट्रांजैक्शन करता हूं मंथली का वो कैसे देखते हैं, वो मेरा कितना वैल्यू हुआ पैसे का, क्या वो पैसा मंथली जा रहा है या नहीं जा रहा, वो कैसे देखते हैं। तो दोस्तों जिनको अटल पेंशन योजना के बारे में जानकारी नहीं है, मैं बता दूं अटल पेंशन योजना जो है एक पेंशन स्कीम है जहां पे आप 1000 से लेके 5000 रुपीज पर मंथ तक पेंशन ले सकते हो 60 ईयर्स के बाद, जब तक आप सर्वाइव करते हो। उसके बाद जो भी पैसे होंगे वो जो है आपके नॉमिनी को मिल जाएगा। तो मैंने जो है 23 के एज में जो है अटल पेंशन योजना स्टार्ट किया था 5000 रुपीज पेंशन वाला, उसका जो मेरा मंथली जाता है डिडक्शन वो होता है 318 रुपीज का। तो मैं आपको दिखाता हूँ वो कैसे देखना है कि हर मंथ का डिडक्शन आपका जाता है या नहीं जाता है, कितना अभी तक आपने पे किया है, कितना उसका वैल्यू हो रहा है, क्या होता है नहीं होता है। आपको क्या करना है, गूगल ओपन करना है। गूगल ओपन करने के बाद मेरा लास्ट वीडियो था जिसमें मैंने बताया हुआ था आपको पैन नंबर APY का अटल पेंशन योजना का कैसे देखना है, तो वो वीडियो जाके देख लें। पैन नंबर अगर आपको पता नहीं है तो वहां से मिल जाएगा। यहाँ पे आपको APY ट्रांजैक्शन स्टेटमेंट सेम करना है। यहाँ पे आप इस पे क्लिक करें, जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे आपको इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा मैं। अगर आपके पास पैन नंबर है तो यहाँ पे पैन नंबर पुट कर दें, जिस बैंक अकाउंट में आपने अटल पेंशन योजना ओपन करवाया है वो पुट कर दें, और यहाँ पे जो भी है आपको यहाँ पे जो है APY स्वावलंबन स्टेटमेंट व्यू यहाँ पे क्लिक करना है। आपको जो भी ईयर चूज करना है चूज कर लें, कैप्चा पुट कर दें, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर दें। लेकिन मैं बता रहा हूँ कि मान लो आपके पास पैन नंबर नहीं है, आप कैसे ओपन करोगे। यहाँ पे एक चीज देख लो, बैंक में ही जाके आपको अटल पेंशन योजना फिलहाल अभी ओपन करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे आपको फिजिकल जो है ओटीएम देना है। ओटीएम मतलब वन टाइम मैंडेट की हर मंथ जो भी आपका चार्ज हो रहा हो उस पैसे का वो डिडक्ट करता रहे आपके बैंक अकाउंट से। तो अगर कोई बैंक ऑनलाइन कर रहा है तो अच्छी बात है, आप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, अगर आपके पास पैन नंबर नहीं है तो यहाँ पे क्लिक कर दो, यहाँ पे जो भी आपका नाम है वो पुट कर दो, यहाँ पे जो भी आपका नाम है वो पुट कर देना। जिस बैंक में आपने अटल पेंशन योजना ओपन करवाया है डेट ऑफ बर्थ पुट कर देना। यहाँ पे आपको दूसरा वाला स्टेटमेंट चूज करना है जो APY स्वावलंबन स्टेटमेंट है, ये चूज करना है। जो भी ईयर है चूज कर लेना अपना 21 22, कैप्चा पुट कर देना और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। मैं सब कुछ फिल करके सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करके नेक्स्ट पेज में जो भी है मैं दिखा रहा हूँ आपको। देखो दोस्तों ये जो है आपको देखना होगा, यहाँ पे आपका पैन नंबर है, आपका एड्रेस सब कुछ यहाँ पे लिखा होगा, जो भी है एक बार देख लेना। नॉमिनी कौन कौन है यहाँ पे दिख जाएंगे। रजिस्ट्रेशन डेट कब किया था मैंने, 16 जून 2015 को। मैंने 2015 को जो है इसका रजिस्ट्रेशन किया हुआ था, मतलब तब से जो है मेरा ये स्टार्ट है। मेरा जो है 5000 रुपीज यहाँ देख लो, pension selected 5000 rupees per month का है मेरा। तो मेरा जो है उसके 60 जैसे ही मेरा 60 ईयर्स कंप्लीट होगा ऑटोमेटिक जो है 5000 रुपीज पर मंथ जो है आने लगेंगे। अब मैं थोड़ा नीचे आता हूँ तो दोस्तों यहाँ पे आप देखिए मैं जो है मई मंथ तक 27 मई को 2021 तक जो है 22,300 रुपीज कंट्रीब्यूट कर चुका हूँ, जिसका अभी वैल्यू हो रहा है 30,077 रुपीज।
समझ गए? यहाँ पे जो भी कंट्रीब्यूशन है आपको दिख जाएगा for the month of December, January, February, March, जो भी है। मैं फोर्थ मंथ का शायद ये डिडक्ट नहीं हुआ था, फोर्थ मंथ का शायद एक ही बार डिडक्ट कर लिया उसने, तो डिडक्ट कर लिया। जो भी यहाँ पे सब्सक्राइबर कंट्रीब्यूशन कितना है, थ्री एटीन रुपीज़। मैं three eighteen rupees per month pay कर रहा हूँ। यहाँ पे जो फोर मंथ का डिले चार्ज हुआ है वो गवर्नमेंट ले ली है, twelve rupees, eight rupees, four rupees और यहाँ पे जीरो रुपीज़। जो भी टोटल कंट्रीब्यूशन है अभी तक twenty two thousand three hundred rupees जो है यहाँ पे बन रहा है। तो ये जो है यहाँ पे आपने देख लिया। अब क्या है कि मान लो ये सर ये वैल्यू क्यों दिखा रहा है, वैल्यू आपको ये दिखा रहा है कि मान लो किसी ने APY स्टार्ट किया, किसी एक्स वाई जेड पर्सन ने, और मान लो वो डिमाइस हो गया बीच में, डिमाइस मतलब उसकी डेथ हो गई या कुछ भी हो गया, तो जो ये आपका टोटल अमाउंट बन रहा है वो आपका नॉमिनी जो है विड्रॉ कर सकता है। तो समझ गए, इसीलिए आपका Investment जो अमाउंट है उस पर जो भी वैल्यू बन रहा है वो दिख रहा है आपको, ये आप समझ गए। इसके बाद सिक्सटी ईयर्स के बाद जो है जो भी आपने अमाउंट सेलेक्ट किया होगा five thousand, one thousand, maximum five thousand कर लो। एज कम है तो बहुत ही अच्छी बात है, ज़्यादा दो सौ रुपये, ढाई सौ रुपये, तीन सौ रुपये लगेंगे आपको मंथ के, वैसे ही खर्च कर देते हो। बहुत बोलने वाले बोले सर जी इससे अच्छा तो म्यूचुअल फंड्स है या फिर कोई कोई Stocks है, मैं जानता हूँ, मैं एस्ट्रोनॉमिकल रिटर्न पे बिलीव नहीं करता, मुझे पता है क्या मैं कर रहा हूँ और सिक्सटी ईयर्स के बाद क्या मिलने वाला है। तो मुझे पता है इरेगुलरिटीज़ कितनी है उसमें, आप कितने टाइम तक सर्वाइव कर पाओगे, कितने टाइम तक आप, आप जो इन्वेस्ट कर पाओगे, क्या एक टाइम फ्रेम है उसके बाद पैसे की ज़रूरत होगी वहाँ से निकाल लोगे। तो इसलिए जो है मैं उस पर बिलीव करता हूँ जिस पे इंस्टीट्यूशन चल रही है, तो मुझे दिक्कत नहीं है। रिटायरमेंट प्लानिंग के लिए यहाँ भी है, एनपीएस भी है, म्यूचुअल फंड मेरा short term long term goal के लिए है, ईटीएफ जो है short term long term goal के लिए है, वो मैं कर रहा हूँ। तो वो जो है मेरा फिलोसफी है Investment का, बाकी मैं इधर उधर नहीं करता, मैंने करके देख लिया है, वर्कआउट नहीं करता। आपको लॉन्ग टर्म में पैसे चाहिए, आपको ऐसी जगह पैसे लगाने होंगे जहां से जो है एटलीस्ट आपको जो है पैसा, आपका प्रिंसिपल अमाउंट जो है लॉन्ग टर्म में सेफ रहे और रिटर्न जो है इन्फ्लेशन बीट कर दे। तो इसके लिए आपको समझदारी से Investment करना होगा, ऐसे जो है भागने से कुछ नहीं होने वाला। तो ये मैंने बता दिया है। अब मैं आपको जो भी नया वीडियो होगा, लॉगिन कैसे करते हैं, क्या नहीं करते हैं, तो वो मैं सब कुछ बता दूंगा। वीडियो के साथ बने रहें। मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है कृपया लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें। मैं एट पी एम लाइव आता हूँ, कुछ भी सवाल हो वहाँ पे आके पूछ सकते हो। Trading और Demat account लिंक जो है वीडियो को डिस्क्रिप्शन में है, वहां से ओपन कर लेना। सारे social media site, Telegram, Instagram, Facebook, Twitter, जहां भी आपको Learning Mirror दिखे ज्वाइन करो। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।